Welcome welcome, खुश आमदीद til wali gachak। आज की हमारी रेसिपी है जो कि सर्दियों की एक मशहूर सौगात है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लाइक की जाती है। आज हम उसकी रेसिपी दे रहे हैं। सबसे पहले हमने नॉन स्टिक जो है फ्राइंग पैन, उसको मीडियम फ्लेम पे रखा है। इसके नीचे मीडियम या लो, इससे ज़्यादा आग नहीं होनी चाहिए। ये हंड्रेड ग्राम मैंने इसमें शक्कर डाली है। अब इस शक्कर में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, जस्ट इसको गीला करने के लिए। हमने इसको गीला ही करना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना। अब इसको अच्छे तरीके से मैं मिक्स करूंगी। इसके अंदर जो डलियां सी हैं पनी बनी हुई, वो ख़त्म करनी है हमने, और इसके अंदर का पानी फिनिश करना है। जहन में रहे कि ये हमारा जो फ्लेम है वो मीडियम ही हो, यानी कि आग हमारी मीडियम ही हो। ये देखिए इसमें बबल्स बनना शुरू हो गए हैं, इसका मतलब है ये अब पकना शुरू हो गई है। इसका आहिस्ता आहिस्ता हम पानी ख़त्म करेंगे, इसको गहरा करते जाएंगे। ये हमारी gachak गाढ़ी होनी चाहिए। इसके साथ ही हमने एक और काम भी करना है कि हमने एक डिश लेनी है, ट्रे ले लें, कोई प्लेट ले लें, जो भी लेनी हो। पहले इससे पहले इसमें हम थोड़ा सा ये जर्दा रंग डाल रहे हैं इसके अंदर, इसके रंग को यानी कि अच्छा करने के लिए हमने इसके अंदर थोड़ा सा जर्दा रंग भी डाला है। अब हम इसके साथ साथ मैं आपको पहले जो बता रही थी कि हमने एक डिश ले लेनी है या ट्रे ले लेनी है, उसके अंदर नीचे हमने ऑयल लगा लेना है। अगर ऑयल नहीं भी लगाना तो उसके उस डिश में या उस ट्रे में हमने ये इस तरह ये जो है til, til डाल देने हैं उसके अंदर, और til को पूरी प्लेट में फैला देना। इन til को पहले थोड़ा सा हमने दो तीन मिनट के लिए ना फ्राई यानी कि खाली तवे पे इसको भून लेना है। इसको किसी तवे पे भून लें या किसी फ्राइंग पैन में भून लें, लेकिन ये जलना नहीं चाहिए। इससे ये ज़रा खस्ता हो जाएंगे, वरना जब ये इसके अंदर जाते हैं शीरे में तो ये सॉफ्ट हो जाते हैं, जो कि उसको उसके यानी कि जो हम बना रहे हैं gachak उसके लिए ये सही नहीं है, इसलिए इसको भूनना बहुत ज़रूरी है। अब ये हमारी gachak तैयार होने के करीब ही जा रही है। हमारी जो है यानी कि ये जो शीरा सा है ये गहरा और गाढ़ा होता जा रहा है। हमारी प्लेट भी रेडी है।
ये जितनी क्वांटिटी मैंने आपको बतानी है आपने उसी के मुताबिक सारी चीज़ें डालनी है। ये इसमें एक टीस्पून जो है वो घी डालना है, वो फुल भरा हुआ ना हो, वरना आपकी gachak सॉफ्ट हो जाएगी अगर घी ज़्यादा हुआ तो। बस एक उसमें टीस्पून डालना है आपने घी का। ये इसको अच्छे तरीके से हिलाते जाना है, ये जलने ना पाए। अगर आपको ख़तरा है ये जलने लगी है तो आपने फ़ौरन इसके नीचे आग को आहिस्ता कर देना है। अब इसके अंदर बबल्स बन रहे हैं, इसका मतलब है ये अब इसको थोड़ा ही टाइम रह गया। ये मेरे पास है <clears throat> मीठा सोडा। मीठा सोडा बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है। ये जैसे ही हमारे ये शीरा जो है ये गाढ़ा होता है तो हमने जब बबल्स बनते हैं, पानी फिनिश होके ये गाढ़ा हो जाए तब हमने ये डालना है। और इसकी क्वांटिटी जो है हाफ टी स्पून से भी थोड़ी सी कम रखनी है आपने। इसको फुल भरा हुआ होना नहीं चाहिए, वरना ये कड़वा कर देगा इसको, हमारे इस जो gachak को कड़वा कर देगा। इसके बाद हमने इसको दो मिनट तक पकाना है अच्छे तरीके से। जब हमें ये लगे कि अब ये जलने लगा है तब उससे पहले उतार के हमने इस जो til की प्लेट रखी हुई थी उसके ऊपर इसको डाल देना है। ये अच्छे तरीके से इसकी निशानी ये होती है कि ये फ़ौरन ही अगर आप इसको खींचेंगे, ये हल्का सा ठंडे होने पर तो इसकी तारें सी बनेगी। इसका मतलब है या ये थोड़ा सा किसी प्लेट में गिरा के देख लें इसका एक कतरा, जब वो जमने के करीब हो तो समझ लें कि ये आपका ये रेडी है मटेरियल। अब हमने इसके ऊपर भी til छिड़क दिए हैं अच्छे तरीके से, इसको til से कवर कर देना है। आप चाहें तो इसकी छोटी छोटी यानी कि जिस तरह हमारे पास रेवड़ी होती है, जब हल्का सा ठंडा होने लगे तो तब उसको छोटे छोटे से बिल्कुल स्मॉल से पेड़े से बना के ना तो उसके ऊपर भी ये til जो है उसके अंदर इसको लगा सकते हैं तिलों को, उसके ऊपर वो रेवड़ी बन जाएगी। रेवड़ी भी इसी तरीके से तैयार होती है। और ये जो है एक तो मीठा सोडा एक तो इसके रंग को साफ़ करता है और दूसरे ये केमिकल रिएक्शन करता है, उसकी वजह से ये जल्दी जम भी जाएगी और बहुत अच्छी और कुरकुरी यानी कि ये बनेगी हमारी ये जो है gachak til वाली। ये देखिए इस वक्त हमने काट के इसके पीसेस रख दिए हुए हैं। ये इस वक्त बिल्कुल रेडी कंडीशन में है और ये आहिस्ता आहिस्ता इसको तकरीबन आधा घंटा लगता है ठंडा होने में। और ठंडा होने के बाद साथ ही ठंडा होने से पहले पहले आपने इसकी टुकड़ियाँ कर लेनी है, वरना इसकी टुकड़ियाँ नहीं होंगी। इसी तरीके से हम आपको दूसरी भी रेसिपी सिखाएंगे। तब तक के लिए गुड बाय। चैनल को।